दोस्तों, आज की कहानी है the cop and the anthem. इस कहानी को लिखा था O. हेनरी ने। कहानी है सोपी नाम के एक लड़के की, जो मेडिसन स्क्वायर नाम की एक जगह पर एक बेंच पर बैठा है। वहाँ पर बैठे बैठे इसको ख्याल आता है कि ठंड का मौसम आ रहा है और अब ज़्यादा टाइम तक ये ऐसे रह नहीं पाएगा। ये तीन महीने बहुत ज़्यादा ठंडे होने वाले हैं, तो ऐसे खुली जगह पर रहना ठीक नहीं है। शायद इसका कोई घर नहीं है, इसलिए इसको एक स्पेस चाहिए, एक जगह चाहिए जहाँ पर ये विंटर्स के इन सर्द तीन महीनों को काट सके। पिछली सर्दियां तो इसने जैसे तैसे करके काट ली थी, लेकिन इन सर्दियों में इसने जो कोट के, ये कोट के नीचे न्यूज़पेपर दबा के रखता है दोस्तों, सर्दियों से बचने के लिए, लेकिन अब तो वो न्यूज़पेपर भी इसको गर्म नहीं रख सकेगा। तो इसने क्या फैसला किया कि ये कुछ ऐसा करेगा कि पुलिस वाले इसको आकर पकड़ ले और इसको तीन महीने की जेल हो जाए। अब बेचारा क्या करे, कहीं तो सर्दियां काटनी पड़ेगी भाई। तो अब ये क्या करता है, एक कैफ़े में जाता है। कैफ़े बहुत चमक रहा था, यानी बहुत बड़ा होगा। तो इसने क्या किया, खुद की क्लीन शेव कर ली ताकि ये बड़ा आदमी लगे। अपने फटे पुराने कोट को भी जैसे तैसे डिसेंट लुक में कर लिया ताकि कोई नोट ना करे, और एक टाई भी लगा ली। इसका प्लान ये था कि अंदर जाएगा, अच्छा अच्छा खाना खाएगा, देने को पैसे नहीं होंगे, होटल वाला इसको जेल भेज देगा, तीन महीने की इसको सजा हो जाएगी, खाना भी मिल जाएगा और रहने के लिए जगह भी मिल जाएगी। लेकिन अंदर जाना तो बहुत दूर की बात है, वेटर ने बाहर ही इसको दरवाजे पर रोक लिया। इसकी हालत देखी, इसके ट्राउजर देखे, इसके जूते देखे। वेटर ने पुलिस को बुलाने के बजाय इसको अंदर ही नहीं जाने दिया और ऐसे सोपी का पहला प्लान तो फेल हो गया। लेकिन इसके बाद उसने हार नहीं मानी। वो एक और दूसरे रेस्टोरेंट में गया, वहां इसने खाना भी खाया और रेस्टोरेंट वाले को बोला कि मेरे पास देने के लिए पैसे नहीं हैं। तो उस रेस्टोरेंट के वेटर ने पुलिस वाले को बुलाने के बजाय इसे उठाकर बाहर फेंक दिया। खाना तो इसने खा लिया, पेट तो इसका भर गया, लेकिन दूसरी बार भी ये अपने मिशन में फेल हो गया। फिर भी इसने हार नहीं मानी। इसने तीसरी बार क्या किया, एक पत्थर लेकर किसी के कांच की खिड़की तोड़ दी। वहां से एक गाड़ी निकल रही थी पुलिस वालों की, वो इसको देखकर रुक गई। पुलिस वालों ने इसको गिरफ्तार करने की बजाय सोचा कि अगर वाकई इसने खिड़की तोड़ी होती तो यहां पर खड़ा थोड़ी रहता, यहां से भाग जाता। इसलिए इस बार भी पुलिस वालों ने उसे गिरफ्तार नहीं किया और उसकी तीसरी कोशिश भी फेल हो गई। इसके बाद सोफी ने अपनी गिरफ्तारी के लिए एक और कोशिश की। उसने सोचा कि अब की बार मुझे कुछ बड़ा करना होगा ताकि पुलिस वाले मुझे सीरियसली यहां से उठा के ले जाएं। उसने सोचा कि वो एक लड़की को, एक वुमेन को परेशान करेगा, छेड़ेगा। लेकिन जब उसने ऐसा करने की कोशिश की तो उस औरत को उल्टा सोपी पसंद आ गया, वो उसके पीछे लग गई। लेकिन उसने चार बार फेल होने के बावजूद भी उम्मीद नहीं छोड़ी। उसने एक बार और ट्राई करने की सोची। इस बार उसने सोचा कि वो एक शराबी बनकर सड़क पर घूमेगा तो शायद पुलिस उसे गिरफ्तार कर ले, वो तमाशा करेगा। और उसने इस बार सीरियसली ऐसा ही किया, शराब पी और नाटक करने लगा, एक ड्रंकन की तरह यहाँ वहां घूमने लगा। और जब वो पुलिस वालों के सामने से निकला तो पुलिस वालों ने उसे अरेस्ट करने के बजाय ये सोचा कि ये किसी कॉलेज का स्टूडेंट है। पास में एक कॉलेज है जहां पर अभी अभी बच्चों ने फुटबॉल का मैच जीता है, शायद ये उन्हीं बच्चों में से एक है जो अपनी खुशी को सेलिब्रेट कर रहा है, इसे गिरफ्तार नहीं करते। कितनी बुरी किस्मत है बेचारे की, इतनी बार कोशिश करने के बावजूद ये गिरफ्तार नहीं हो पा रहा। और इस बार आखिरी बार वो कोशिश करता है कि इस बार नहीं हुआ तो मैं हार मान लूंगा। उसे एक आदमी दिखता है जिसके हाथ में एक छाता होता है। वो सोचता है कि इसी छाते को मैं चुराऊंगा, इस छाते को चुराऊंगा तो चोरी के लिए जरूर पुलिस वाले मुझे पकड़ेंगे। उसने जाकर उस आदमी से छाता छीन लिया और उसको बोला, जाओ पुलिस को बुलाओ, पुलिस को बुलाओ, मैंने तुम्हारा छाता छीन लिया। तो वो आदमी पुलिस को नहीं बुला सकता था क्योंकि जिसका छाता सोफी ने छीना था वो खुद एक चोर था। और इसी तरह घूमते घूमते पूरे दिन मेहनत करने के बाद में जब ये अरेस्ट नहीं हो पाया तो, तो आखिर में ये थक हार कर एक छोटे से क्रिश्चियन चर्च के बाहर पहुंचा। आखिर ये चर्च के अंदर गया और जाकर बैठ गया। वहां पर चर्च में एक म्यूजिक बज रहा था। इस म्यूजिक को सुनकर आप मानोगे नहीं, सोफी का हृदय परिवर्तन हो गया। उसने सोचा कि मैं क्या कर रहा हूं, क्या मेरी सारी जिंदगी इसी तरह कट जानी है? उसने डिसाइड किया कि अब नहीं, अब मैं ये चोर उचक्कों की ज़िंदगी नहीं जीऊँगा, बल्कि एक रेस्पेक्टेड इंसान की ज़िंदगी जीऊँगा। इसको याद आता है कि काफ़ी समय पहले इसको एक जॉब ऑफर हुई थी। ये सोचता है कि वापस जाना चाहिए और उस जॉब को लेना चाहिए और एक अच्छी लाइफ जीनी चाहिए। लेकिन तभी उसका ध्यान नहीं पड़ा कि उसके पीछे एक पुलिस वाला खड़ा था। जो कुछ भी आज उसने पूरे दिन भर में किया था उसके लिए वो पुलिस वाला उसे गिरफ्तार करने आया था। उसने उसकी गर्दन को पकड़ा और कहा, यहाँ क्या कर रहे हो? उसने बोला, कुछ नहीं। वो उसे कोर्ट ले गया और कोर्ट ने उसे तीन महीने की जेल की सजा सुना दी। जिस तीन महीने की सजा के लिए ये पूरे दिन भर कोशिश कर रहा था, और जब इसका हृदय परिवर्तन हो गया तब जाकर कोर्ट ने इसे तीन महीने की सजा सुना दी। और यहीं पर यह कहानी खत्म होती है दोस्तों।